सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और बेल आइकन दबाएं स्वस्त निरोगी जीवन जीने के लिए सबसे पहले टिप्स पाएं नमस्कार दोस्तों एक बार फिर से आप सब का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल हिल्दी लाइफ टिप्स में आज के वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ अस्तमा से निजात पाने के लिए कुछ घरेलू उपाएं तो आएए बिना वक्त गवाय जानते ह इन घरेलू उपायों को पहला सरसो का तेल और कपूर सरसो का तेल कपूर के साथ अस्तमा के उपचार के लिए एक शक्ति साली प्रयोग है जब तक आपको अस्तमा से राहत नहीं मिल जाती तब तक इस मिश्रन को पूरे च्छाती पर मालिश करें मालिश करने से पहले तेल क गरम कर लें या आपको गर्मी प्रदान करेगा और अस्तमा से तुरंत निजाद दिलाएगा दूसरा नीलगीरी का तेल नीलगीरी का तेल अस्तमा दूर रखने का एक आसान उपाय है एक कटोरी उबलते पानी में नीलगीरी तेल की कुछ बूंदों को डाले और इसकी भाप यह नाग की रुकावट को खोलने में मदद करता है जिससे आप असानी से सास ले पाते हैं तीसरा अंजीर जब भी अस्तमा के खिलाब एक प्रवावी घरिल उपाई की बात आती है तो अंजीर सबसे उपर माना जाता है सुखे अंजीर को रात भर पानी में भीगो दें सुभा सबसे पहले उन्हें खाएं और फिर बचे हुए पानी को पी जाएं चौथा दाल चिनी त्रिकुट और शहद एक चम्मच दाल चिनी पाउडर और एक चौथाई चम्मच त्रिकुट पाउडर को एक कप उबलते पानी में मिलाएं इसे दस मिनट के लिए छोड़ दें और पीने से पहले एक चम्मच शहद मिलाएं अधिक्तम लाव के लिए इसे दिन में दो बार लें डॉक्तर वसंद लैड ने आरियूवेदिक उपचार पर अपनी पुस्तक में इसका सुझाव भी दिया है पाँच्वा मुलेठी और अदरक लिको राइस जिसे हम हिंदी में मुलेठी भी कहते हैं अस्तमा के लिए एक कारगर आउश्दी मानी जाती है आधा चमच मुलेठी और आधा चमच अदरक से बनी चाई पिए इससे आपको अस्तमा में लाब होगा अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो आप इसे लाइक करें शेर करें और सब्सक्राइब करें